अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हम बनाएंगे paneer butter masala. इसे बनाने के लिए मैंने लिया है तीन सौ ग्राम पनीर। इसे मैंने इस तरह से मोटे टुकड़ों में काट लिया है। तीन मीडियम प्याज इस तरह से मोटे स्लाइस में कटी हुई, छह टमाटर इस तरह से मोटे टुकड़ों में कटे हुए, एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधा टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई टीस्पून हल्दी पाउडर, चार टीस्पून धनिया पाउडर, नमक स्वाद अनुसार, आधा टीस्पून गरम मसाला पाउडर। इसकी रेसिपी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आधा टीस्पून चीनी, एक टीस्पून सूखा हुआ मेथी, इसे मैंने क्रश कर लिया है, आधा टीस्पून ज़ीरा, एक दालचीनी का टुकड़ा, दो छोटी इलायची, एक बड़ी इलायची का छिलका, एक तेज़पत्ता, एक टीस्पून लहसुन का पेस्ट, एक टीस्पून अदरक का पेस्ट, दो टेबल स्पून करीब काजू, तीन हरी मिर्च मोटे टुकड़ों में कटी हुई, दो से तीन टेबल स्पून बटर, तीन टेबल स्पून रिफाइंड ऑयल, एक कप दूध। अब सबसे पहले एक पैन में डालेंगे तेल, इसे गरम कर लेंगे। तेल गरम हो गया है। अब इसमें डालेंगे खड़े गरम मसाले, इसको चलाएंगे। अब इसमें डालेंगे ज़ीरा, चलाएंगे। अब डालेंगे लहसुन अदरक का पेस्ट, इसे अच्छे से चलाएंगे। जब लहसुन अदरक थोड़ा भुन जाएगा तो इसमें डालेंगे प्याज। अब प्याज को थोड़ा भून लेंगे। प्याज भुन गई है और ये थोड़ी ट्रांसपेरेंट भी होने लगी है। अब इसमें टमाटर डाल देंगे और इसको अच्छे से चलाएंगे। अब इसमें डालेंगे काजू, हरी मिर्च और अब इसे थोड़ा टमाटर गलने तक भून लेंगे। टमाटर थोड़े गल चुके हैं। अब इसमें डालेंगे धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर और अब इसे भी थोड़ा सा भून लेंगे। गैस मीडियम रखेंगे और इसको चलाते हुए भूनेंगे। ये भुन गया है। अब गैस बंद करेंगे और इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। ये ठंडा हो गया है। अब इसमें से तेज़पत्ता निकाल देंगे।
और अब इसका पेस्ट तैयार कर लेंगे और साथ में इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इसका पेस्ट बना लेंगे। ये देखिए पेस्ट तैयार है। अब इसी पैन में डालेंगे बटर। बटर मेल्ट हो जाएगा तो इसमें डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और नमक और गरम मसाला। इन सबको अच्छे से चलाएंगे। अब इसमें डालेंगे ये पेस्ट। अब इसे अच्छे से भून लेंगे। भूनते वक्त छींटे आती हैं तो इसे हम ढककर भूनेंगे। मीडियम गैस पर दो से तीन मिनट के लिए ढककर भूनेंगे। अब ढक्कन खोलेंगे, इसको अच्छे से चलाएंगे। ये भुन गया है। अब इसमें डालेंगे चीनी, इसे अच्छे से मिलाएंगे। अब इसमें डालेंगे paneer, इसे अच्छे से चलाएंगे। हल्के हाथों से चलाएंगे ताकि paneer टूटे ना। अब इसमें डालेंगे दूध। गैस हल्का करेंगे और इसको अच्छे से मिलाएंगे। अब इसे एक मिनट के लिए इसी तरह से पका लेंगे। अब ढक्कन खोलेंगे, इसे चलाएंगे। अब इसमें डालेंगे कसूरी मेथी और ग्रेवी के हिसाब से थोड़ा सा पानी। इसे अच्छे से मिलाएंगे।
आप जैसी ग्रेवी खाना चाहें उस हिसाब से पानी ऐड कर सकते हैं। मैंने यहाँ तकरीबन ढाई सौ एम एल पानी इस्तेमाल किया है। अब इसे ढककर तीन से चार मिनट के लिए हल्की गैस पर पका लेंगे। उसके बाद गैस बंद कर देंगे। Paneer butter masala तैयार है। इसे गरम गरम नान या पराठे के साथ सर्व करें। अगर आपको इसकी रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।